Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 6th of June 2024. तो गाइस आज है तारीख 6 जून 2024 और है थर्सडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट न्यूज़पेपर को। कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है राइन रिवर को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC पैटर्न के ऊपर बेस्ड आपको देखने को मिलेगा। डेली बेसिस पे हम यहाँ पर एक प्रैक्टिस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है दोस्तों, नीचे ऑप्शन के अंदर में जो चार अलग अलग फीचर्स हैं, पूछा जाता है आपसे इनमें से कौन सा एक ऐसा फीचर है जो कि हमारे भारतीय संविधान के फेडरल स्ट्रक्चर को डिनोट करता है। Option number A, supremacy of the parliament, क्या ये चीज दर्शाती है फेडरल स्ट्रक्चर को? या option number B, a written constitution with a division of powers, या option number C, single citizenship, या option number D, emergency powers of the union. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को उसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसा मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूं। बाय द वे, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों आपको पता है रिसेंटली इलेक्शंस खत्म हुए, रिजल्ट भी आ गया और कल मैंने आपको पूरा डिटेल समझाया इलेक्शंस में क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ है, कैसे यहाँ पर ओपोजिशन और साथ ही साथ जो ये रूलिंग पार्टी है इनके बीच में एक कांटे की टक्कर बनी। कल बहुत डिटेल से एनालिसिस मैंने पूरा प्रेजेंट किया, देश भर के इलेक्शंस को आपको समझाया। चाहो तो आप कल वाला वीडियो एक बार देख सकते हैं। नाउ अब ऑब्वियस सी बात है, इलेक्शंस समाप्त तो हो चुके हैं, रिजल्ट्स आ चुके हैं, तो कुछ दिन तक लगातार न्यूज़ आर्टिकल्स पब्लिश होंगे, डिटेल्स आएंगे, ग्राफिक्स आएंगे, स्टैट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो शुरुआत हो चुकी है। अभी यहाँ पर आपको पता होगा इस बार थोड़ा सा चेंज हो चुका है पॉलिटिकल सिनेरियो में। हम पुराने वाले एरा में जा चुके हैं, नाइनटीन नाइंटीज़ के समय पर ले जा चुके हैं इंडियन वोटर्स, ठीक है। और इंडियन वोटर्स बिल्कुल अनप्रिडिक्टेबल इस बार देखने को मिले, हर बार रहते हैं, इस बार भी वही सिचुएशन देखने को मिला। तो पिछले दो टर्म से या पिछले अगर हम लोग दस सालों में देखें तो जो गवर्नमेंट थी बीजेपी की, उनके पास में पूर्ण बहुमत थी, उनके पास में प्रॉपर तरीके से सीट्स थी 272 से ज़्यादा, यानी कि उनको किसी एलआई की ज़रूरत नहीं थी। इस बार यहाँ पे उनकी सीट्स अटक गई हैं 240 तक।
तो इस बार उनको एलाइज की ज़रूरत है, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ की ज़रूरत है। और इसी तरीके से कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ जो कि आज के समय पर एनडीए को सपोर्ट कर रही हैं, वो सबसे बड़ी पार्टी आज दिखाई दे रही है टीडीपी, ठीक है, तेलुगु देशम पार्टी आंध्र प्रदेश की चंद्रबाबू नायडू जी की पार्टी। दूसरी जेडीयू बिहार की पार्टी आपको देखने को मिलेगा जिसको नीतीश कुमार जी लीड कर रहे हैं। अब चंद्रबाबू नायडू जी अभी चीफ मिनिस्टर भी बनेंगे, कहाँ के, आंध्र प्रदेश के, क्योंकि आंध्र प्रदेश में जो इलेक्शंस हुए थे दोस्तों वो लोकसभा के साथ साथ असेंबली इलेक्शंस भी थे, आपको पता होना चाहिए इसके बारे में, ठीक है। तो अभी वो चीफ मिनिस्टर की शपथ भी लेंगे, लेकिन जो वो नीतीश कुमार हैं वो ऑलरेडी यहाँ पर बिहार के चीफ मिनिस्टर आपको नजर आएंगे। तो ये सभी लोगों ने मिलकर यहाँ पे पूरा का पूरा जो मीटिंग है कल वो किया, और उस मीटिंग के बाद में पॉलिटिकल सोर्स के बेसिस पर जो न्यूज़ आ रही है वहाँ पे कुछ चीज़ें बताई गई हैं कि भाई टीडीपी ने और जेडीयू ने, ये जो दो पार्टीज हैं इंपॉर्टेंट पार्टीज जो आज के समय पर एनडीए को सपोर्ट कर रही हैं, कि इन पार्टीज ने क्या डिमांड की है। उस डिमांड को दोस्तों पॉलिटिकल सोर्स के बेसिस मैं आपको फिर से कंफर्म कर रहा हूं कि ये चीज़ें बिल्कुल कंफर्म नहीं है, ये उस साइड से कंफर्म नहीं की गई हैं, लेकिन जो न्यूज़ चल रही है उसके बेसिस पर, जैसा आप देख पाओगे The Hindu का ही बिजनेस टुडे है, सॉरी The Hindu का नहीं है, बिजनेस टुडे अलग है, तो बिजनेस टुडे ने भी यहाँ पर मेंशन किया है, तो मैं आपको डिटेल्स बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ों की डिमांड की गई है जेडीयू और साथ ही साथ टीडीपी की साइड से। तो दोस्तों यहाँ पर जो फोटो आपको दिख रहा है ये कल का फोटो है। तो एनडीए का पूरा जो एलआई है वो रेडी हो चुका है और गवर्नमेंट बनने वाली है। अभी कोई गवर्नमेंट नहीं, आपको पता होगा अभी कोई प्रधानमंत्री भी नहीं है इस समय, क्योंकि कल प्रधानमंत्री जी ने रिज़ाइन कर दिया है, वो रेजिग्नेशन प्रेसिडेंट को सौंप दिया है। अब वो जो हमारी प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू जी, वो हमारे इस सत्रहवें लोकसभा को डिसॉल्व करेंगी, और वो डिसॉल्व हो चुका है ऑलरेडी कल के दिन, क्योंकि यहाँ पर रेजिग्नेशन हो चुका है। आपको पता है ना लोकसभा डिसॉल्व होता है पाँच साल में, तो पाँच साल हो गए, इलेक्शंस निपट गए, अब लोकसभा हो गया कल के दिन डिसॉल्व। अब दोस्तों यहाँ पर ये सभी लोग फिर भी उसी पद पर बने रहेंगे, क्योंकि प्रेसिडेंट ने बोला है, क्योंकि आज के समय पर as a caretaker PM आपको ये देखने को मिलेंगे। और फिर उसके बाद ऐसा बताया जा रहा है कि 8 जून को, आज 6 जून है, 8 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी वापस से शपथ लेने वाले हैं, ठीक है, वापस से पूरी सरकार यहाँ पर इस्टेब्लिश होने वाली है। वो चीज़ हमारे सामने निकल कर आ रही है। अब हुआ क्या, कल ये जब मीटिंग होती है तो दोस्तों नई गवर्नमेंट के फॉर्मेशन को लेकर सारी चीज़ें ऑलरेडी सेट कर दी गई हैं। बीच में लग रहा था क्या टीडीपी या जेडीयू दोनों के बीच में से कुछ होगा या नहीं होगा, कोई पार्टी हट तो नहीं जाएगी, नीतीश कुमार जी यहाँ पे पलट तो नहीं जाएंगे, ठीक है, तो ऐसा लग रहा था। बट अभी क्या होता है, यहाँ पर सभी लोग साथ में इकट्ठे हो चुके हैं और इस गवर्नमेंट को यहाँ पे फॉर्म कर लिया गया है, ठीक है। मतलब अभी गवर्नमेंट फॉर्म नहीं हुई है, सब लोग रेडी हैं, सब ने यहाँ पर अपना सपोर्ट दिखाया है। और इन सभी लीडर्स ने, ये जो 21 एनडीए के लीडर्स आपको दिख रहे हैं फोटो के अंदर में, इन सब ने रिजोल्यूशन साइन कर दिया है और मोदी जी को यहाँ पर एज अ लीडर कह सकते हो सपोर्ट किया गया है, उनको वापस से एज अ लीडर बना दिया गया है। ठीक है, तो प्रधानमंत्री का चेहरा वापस से नरेंद्र मोदी जी ही आपको देखने को मिलेंगे। तो ये जो मीटिंग है इसको बहुत सारे लोगों ने अटेंड किया। इसमें बीजेपी के प्रेसिडेंट जेपी नड्डा भी थे, बीजेपी लीडर्स अमित शाह देखने को मिलेंगे, राजनाथ सिंह जी थे डिफेंस मिनिस्टर। उसके अलावा यहाँ पे जेडीयू है, जेडीयू के चीफ मिनिस्टर आपको देखने को मिलेंगे नीतीश कुमार, तेलुगु देशम पार्टी के जो एक इंपॉर्टेंट लीडर हैं एन चंद्रबाबू नायडू जी, वो देखने को मिलेंगे। मैं आपको बता दूं चंद्रबाबू नायडू जी का एक इंपॉर्टेंट रोल पहले भी हो चुका है, वो पहले भी इस तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट में अपना एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर चुके हैं और वो गवर्नमेंट फॉर्म कर चुके हैं, तो उनको प्रॉपर तरीके से एक्सपीरियंस है इन सब चीज़ों का। लेकिन एक बात मैं यहाँ पे बता दूंगा कि जो अब की बार ये गवर्नमेंट है ये कोएलिशन वाली हो चुकी है, है ना। यहाँ पर पूरा अलायंस के बेसिस पे काम करना पड़ेगा। हालांकि दूसरी गवर्नमेंट भी बनती तो वो भी अलायंस के बेसिस पर ही बनती। तो वही बताया जा रहा है कि पुराने वाले एरा में हम लोग इस समय पर जा चुके हैं। लेकिन इस कोएलिशन गवर्नमेंट में अनस्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। अगर आपने इतिहास पढ़ा है दोस्तों तो जब जब कोएलिशन गवर्नमेंट बनी है वो गवर्नमेंट पूरी तरह से पाँच साल तक सर्व बहुत मुश्किल से ही की पा कर पाई है। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने करवाया, लेकिन उसके बाद यहाँ पर कह सकते हो अगली बार नहीं जीते, है ना, अगली बार यहाँ पे हट गए, जबकि उन्होंने बड़े बड़े डिसीजंस भी लिए लिए थे कोएलिशन गवर्नमेंट बनने के बाद भी। क्योंकि कोएलिशन के बाद में आप बड़े डिसीजंस ले सकते हो, उसमें एक बड़ी दिक्कत फेस करनी पड़ती है, क्योंकि हर एक लीडर्स की सुननी पड़ेगी, उसके बेसिस पे काम करना पड़ेगा। अगर आपकी ही मेजोरिटी है तो आप अपने हिसाब से काम कर पाओगे, क्योंकि आपकी पार्टी मेजोरिटी में है, कोई जाए छोड़े उसकी मर्जी, लेकिन अभी के समय पर छोड़ देंगे तो सरकार गिर जाएगी। तो इस वजह से सबको साथ में लेकर चलना इंपॉर्टेंट माना जाता है। और इतिहास ये बताता है कि कोएलिशन गवर्नमेंट का एवरेज अगर हम देखें, क्योंकि पिछले समय पर ज़्यादातर सरकारें कोएलिशन के बेसिस पर ही बनी हैं, तो अगर हम एक एवरेज देखें तो कोएलिशन गवर्नमेंट 25 से 26 महीने ही चल पाती है, जबकि एक पूरा अगर टेन्योर देखें तो पाँच पाँच साल का होता है, लगभग 60 मंथ्स के आसपास का। तो मतलब 60 मंथ्स के आसपास का पाँच साल का एक टेन्योर देखने को मिलता है, उससे आधे से भी थोड़ा सा यहाँ पर कम कम समय तक गवर्नमेंट रुक पाती है, ऐसा यहाँ पर एवरेज मैं बता रहा हूँ, फिर से वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, एवरेज देखा गया है, नहीं तो फिर गवर्नमेंट चल भी सकती है। तो अभी के सामने अभी के समय पर जो एनडीए है इनके पास में एक बड़ा चैलेंज ये भी है कि पाँच साल तक किस तरीके से कोएलिशन की गवर्नमेंट को चलाते हैं। ठीक है, ये भी एक बड़ा चैलेंज इनके सामने देखने को मिलेगा। हालांकि मैं ये भी ऐड कर दूं, उनके पास में एक्सपीरियंस है चलाने का, लेकिन प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती है। फिलहाल के लिए एन चंद्रबाबू नायडू एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के तौर पर देखे जा रहे हैं। रिसेंटली यहाँ पर इन्होंने ट्वीट भी किया था और ट्वीट करके यहाँ पर बता दिया है कि हम एनडीए में हैं, यानी कि बीजेपी के साथ हैं और वहीं पर रहकर सरकार बनाएंगे। तो अपना सपोर्ट ऑलरेडी यहाँ पर ये दोनों पार्टीज, नीतीश कुमार जी ने भी अपना सपोर्ट दे दिया है एनडीए की साइड में। फिलहाल आगे का समय बताएगा वो सपोर्ट किस तरीके से देखने को मिलेगा। ठीक है, अब एक और बात बताई जा रही है जिसमें बोला आठ जून को प्रधानमंत्री शपथ लेंगे।
दूसरी चीज़ यहाँ पर एक और मेंशन की गई है। क्या मेंशन की गई है कि ये जो पूरा एलआई बैठा है, यहाँ पर टीडीपी है, जेडीयू है, इनकी कुछ इंपॉर्टेंट डिमांड्स होनी चाहिए। मतलब डिमांड्स होंगी डेफिनेटली, अगर पावर में आ रहा है तो डिमांड्स तो होंगी। अब वो डिमांड्स क्या है ज़रा मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ कि किस बेसिस पर ये सरकार बन रही है। वैसे मैं आपको फिर से एक बार और बोल दूँ, ये बेसिकली कुछ पॉलिटिकल सोर्स के बेसिस पर पता चला है, न्यूज़ आर्टिकल्स बताए हैं, ये पूरी तरह से कंफर्म नहीं है, बट जो सोर्सेस हमें बता रहे हैं वो क्या है कि जो ये तेलुगु देशम पार्टी है, चंद्रबाबू नायडू जी, इनकी डिमांड क्या क्या है। इन्होंने आठ मंत्रालय मांगे हैं, ऐसा बताया जा रहा है। आठ मिनिस्ट्रीज इन्होंने मांगी है। सबसे पहली और इंपॉर्टेंट एक पोस्ट मांगी इन्होंने लोकसभा स्पीकर की। पता है ना, लोकसभा में स्पीकर जो है एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। पार्लियामेंट में दो हाउस हैं, अपर हाउस लोअर हाउस, है ना। आपका राज्यसभा हो गया अपर हाउस, लोअर हाउस आपका लोकसभा। लोकसभा में स्पीकर होता है, राज्यसभा में चेयरमैन होता है। तो लोकसभा के लोकसभा की स्पीकर की पोस्ट यहाँ पे इन्होंने मांगी। दूसरी चीज़, आंध्र प्रदेश के लिए स्पेशल स्टेटस की डिमांड कर रहे हैं। अब स्पेशल स्टेटस से बहुत सारे फायदे होंगे, है ना। गवर्नमेंट की साइड से, सेंट्रल की साइड से फाइनेंशियल सपोर्ट मिलेगा, टैक्सेशंस में काफ़ी सारी छूट मिलेगी और भी सेंट्रल एड्स मिलेंगे, तो ऐसा सपोर्ट मिलेगा। तो उसके लिए स्पेशल स्टेटस भी इन्होंने आंध्र प्रदेश के लिए मांगा है, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है एपी से ही यहाँ पर ये जीत कर आए हैं। तो ये दो तो बताया गया, ये दो तो यहाँ पर आप देख पाओगे इनकी मेन चीज़ है। दूसरा यहाँ पे बताया जा रहा है कि मंत्रालयों की जब बात आती है, मिनिस्ट्रीज की जब बात आती है, वो तो पोस्ट की बात हो गई। मिनिस्ट्रीज की जब बात आएगी तो दोस्तों यहाँ पे रोड ट्रांसपोर्ट, अब याद रखिएगा आठ मिनिस्ट्रीज मैंने बोला था, जिसमें से road transport, rural development, health, साथ ही साथ में housing and urban affairs, agriculture, IT and communications, education and ministry of state का पूरा का पूरा finance department, ministry of state का पूरा का पूरा फाइनेंस डिपार्टमेंट, ये आठ मिनिस्ट्रीज यहाँ पर डिमांड की जा रही हैं टीडीपी की साइड से। ऐसा डिटेल्स हमारे सामने शेयर हुई हैं, ऐसा बताया जा रहा है। आपने ट्विटर पर भी देखा होगा, न्यूज़ आर्टिकल्स भी पढ़े होंगे। ये तो बात हो गई टीडीपी की। दूसरी साइड यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएंगे जेडीयू, तो नीतीश कुमार, नीतीश कुमार जी की यहाँ पर क्या डिमांड है, जरा इसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं, क्या न्यूज़ में चल रहा है। इन्होंने रेलवेज मांगा है, रेलवे के साथ साथ एग्रो एग्रो इंडस्ट्रीज़ का जो पूरा का पूरा सेक्टर है उसको भी मांगा है। तो रेलवेज, एग्रो इंडस्ट्रीज, साथ ही साथ में जो तीसरा सेक्टर है, तीन मिनिस्ट्रीज मांगी है, बट तीसरा यहाँ पे ज़्यादा कंफर्म बेसिस पर निकल कर नहीं आया, समझ गए। तो ये हो गई यहाँ पर जेडीयू की बात। उसके अलावा आपको पता होगा एनडीए सरकार को शिवसेना का भी सपोर्ट है, एकनाथ शिंदे जी की यहाँ पर पूरी गवर्नमेंट का सपोर्ट है, उनको भी सीट्स मिले हैं, उनका कंट्रीब्यूशन भी है सेवन सीट्स का इस एनडीए के अंदर में, उनको एक कैबिनेट दिया गया है, मतलब एक कैबिनेट उनकी तरफ से भी डिमांड की गई है। और जो एलजेपी है, ठीक है, चिराग पासवान जी की पार्टी, तो उनका भी एक इंपॉर्टेंट रोल है, वो भी यहाँ पर पाँच सीट्स कंट्रीब्यूट करते हैं एनडीए के अंदर में, तो उनको यहाँ उनकी डिमांड है फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन। तो देखते हैं किस तरीके से इन डिमांड्स को पूरा किया जाता है। अभी के समय पर जो न्यूज़ रिपोर्ट्स हैं वो यहाँ पे यही बताती हैं कि ये डिमांड्स इनकी साइट से की गई हैं।
अब आप देख पाओगे आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर वन पे तो यह आर्टिकल आपको मिल गया। एक और आर्टिकल छपा हुआ है। मैं जैसे बोल रहा था कि बहुत प्रॉब्लम्स होंगी, कोएलिशन की गवर्नमेंट थोड़े समय तक ही रुक पाती है। जो एवरेज आया है वो 26 महीना एवरेज, ज़्यादातर गवर्नमेंट जो है वो एवरेजली बेसिस पे देखें 26 महीने रुक पाई है। रीज़न क्या है, जो पार्टीज है वो फॉलो हो जाती हैं दोस्तों, इधर उधर हो जाती है अपनी मांग के बेसिस पर, डिमांड्स के बेसिस पर। और अभी आप देख पाओगे एक कुछ ऐसा नज़रिया यहाँ पे नज़र आना शुरू हो चुका है। जो बीजेपी है अभी यहाँ पे गवर्नमेंट फॉर्म कर रही है, ठीक है, लेकिन दूसरी तरफ दोस्तों यहाँ पे जो इंडिया अलायंस है उन्होंने यहाँ पर डिसाइड किया है कि वो नायडू जी के लिए और नीतीश कुमार जी के लिए अपने दरवाजे खुले रखेंगे। तो नीतीश कुमार जी को या चंद्रबाबू नायडू जी को अगर पार्टी छोड़कर इंडिया अलायंस में ज्वाइन करना है तो वो आराम से ज्वाइन कर सकते हैं। यही चीज़ अब चलने वाली है दोस्तों आने वाले कुछ सालों में। इस समय पर पॉलिटिक्स और ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगी। प्रॉब्लम यह है कि जो मेन मुद्दे हैं आज के समय पर, जो मेन मुद्दे पर बात होनी चाहिए थी वो बातें फिर से नहीं हो पाएंगी। दिक्कत यही है क्योंकि यही सब चलता रहेगा इस बार। और यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो 4 जून को रिजल्ट आया उसके बेसिस पर कल इंडिया ब्लॉक का पूरा का पूरा मीटिंग हुआ। यहाँ पर भी सारे के सारे जो प्रेसिडेंट्स हैं, जो भी यहाँ पर अलग अलग पार्टीज़ के प्रेसिडेंट्स हैं, वो सब प्रेजेंट रहे। लगभग यहाँ पे तो और ज़्यादा लोग हैं। इस मीटिंग में 33 लीडर्स प्रेजेंट थे और वो 33 लीडर्स अलग अलग 21 पार्टीज से आते हैं। तो यहाँ पर कोएलिशन और बहुत बड़ा है, बहुत सारे लोग हैं, ऐसा यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इन सब ने मेंशन कर दिया कि भैया दरवाजे खुले हैं, अगर नायडू जी को आना है तो वो भी आ सकते हैं, नीतीश कुमार जी को आना है वो भी आ सकते हैं, हम इंतज़ार कर रहे हैं, उनको ऐड किया जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, डिमांड्स तो होंगी उनकी फिर से, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर यही आएगी, यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं और सबको कुछ ना कुछ मिनिस्ट्रीज मिलेगी, तो यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएंगी। तो वो सिचुएशन अब की बार नज़र आ रहा है। क्लियर? बाकी जो अपडेट्स आते रहेंगे दोस्तों वो न्यूज़ में डिस्कस होते रहेंगे, मैं आपके साथ में शेयर करता रहूँगा। अभी के लिए चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हैं, आपके पास में एक बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जो भी हम आर्टिकल डिस्कस करते हैं उसके पीछे बहुत सारा बैकग्राउंड डेटा, नोट्स वगैरह सब कुछ मिलते हैं आपको। वो सारी चीज़ें दोस्तों यहाँ पर एक प्रिंटेबल फॉर्म में पीडीएफ के रूप में कंपाइल करके दी जाती हैं। एक ऐसा पीडीएफ जिसका प्रिंट आउट वगैरह आप निकलवा सकते हो, कुछ लिखने वगैरह की जरूरत नहीं है, सीधा वो पीडीएफ निकालो, पढ़ो। और प्रिंट आउट नहीं करवाना है तो उसका भी कोई असर नहीं होगा क्योंकि आपके ग्रुप में सारे के सारे डिजिटल फॉर्म में भी प्रेजेंट होंगे। ठीक है, तो इसमें सबसे पहला फ़ायदा दोस्तों यह है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में पीडीएफ्स अवेलेबल हैं, तो आपको न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स प्लस उनके background data, notes Hindi English दोनों भाषाओं में मिलते हैं।
दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, इस ग्रुप में आपका सारा का सारा कंटेंट सिक्योर हो जाता है। अभी के समय पर जैसे आप पीडीएफ इकट्ठे करते हो, सीक्वेंस मैनेज करते हो, बहुत प्रॉब्लम्स फेस करते होंगे, स्टोरेज का इश्यू फेस करते होंगे, वो सब दिक्कतें खत्म हो जाती हैं क्योंकि इस ग्रुप में सारा का सारा कंटेंट सिक्योरली डेट वाइज पड़ा है। किसी भी तारीख का पीडीएफ उठाओ, डाउनलोड करो, पढ़ो, डिलीट करो, अनलिमिटेड ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल हैं। ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए जो फी पेमेंट रखा गया है वो बहुत ही मिनिमम है, लंबे समय से यही है, just four nine nine for the life time access. जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप फोर नाइन नाइन में ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए क्या करना होगा, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ I want to join this group. वहाँ पे आपको रिप्लाई मिलेगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेमो वीडियो का लिंक भी दिया जाएगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कर सकते हैं, मुझे किस तरीके से फ़ायदे होंगे, अपना आपको सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। बाकी दोस्तों मेक श्योर क्या करो यार, वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्लीज़ प्रेस कर दिया करो। पाँच हज़ार लाइक्स का टारगेट है जिसको आप सभी लोग सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए आगे आते हैं एक और रेलिवेंट आर्टिकल पर। आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर एट पर यह प्रेजेंट है, जिसको जीएस पेपर नंबर टू हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लिंक करने वाले हैं। क्या बात हो रही है, जो हेल्थ मिनिस्ट्री है वो आज के समय पर फोकस कर रही है हमारे देश के टीबी एलिमिनेशन प्रोग्राम के ऊपर। टीबी एक ऐसा टॉपिक है जो अक्सर हर महीने एक दो बार तो न्यूज़ में आ जाता है, तो एग्जाम के लिए भी रेलिवेंट हुआ नहीं हुआ? बिल्कुल हुआ। अब दोस्तों बात यह है कि जो ये टीबी बीमारी है जिसको हम ट्यूबरक्लोसिस के नाम से जानते हैं, ये इतनी खतरनाक है कि हर साल भारत में चार लाख अस्सी हजार लोगों की जान जा रही है। आप इमेजिन कीजिए, नंबर छोटा नहीं है। और ये चार लाख अस्सी हजार वो हैं जिनका डेटा रिकॉर्ड किया जा रहा है। काफी सारे ऐसे लोग भी हैं जिनका डेटा रिकॉर्ड ही नहीं किया जा रहा। तो चार लाख अस्सी हजार से पांच लाख के आसपास मान लो हर साल इंडियंस की जान जा रही है इस ट्यूबरक्लोसिस की वजह से। तो भारत का जो मेन गोल है वो यही है कि हम इस ट्यूबरक्लोसिस को पूरी तरह से एलिमिनेट कर दें, खत्म कर दें दो हज़ार पच्चीस तक। लेकिन क्या ये अचीव हो पाएगा? क्योंकि ये टारगेट हम लंबे समय से लेकर चल रहे हैं, कुछ भी चीज़ें अचीव नहीं हो पाई हैं, आज भी लाखों लोगों की जान जा रही है। ये चार लाख अस्सी हज़ार के आंकड़े के हिसाब से अगर हम देखें तो हर रोज़ लगभग चौदह सौ पेशेंट्स की जान जा रही है केवल और केवल इस ट्यूबरक्लोसिस की वजह से। और ये डेटा केवल और केवल भारत का है। तो जो हमारा आईसीएमआर है, that is Indian Council of Medical Research, वो समय देख रहा है और फोकस कर रहा है कि टीबी की जो दवाई है वो इस तरीके से यहाँ पर प्रोवाइड करवाई जाए कि भाई हम यहाँ पर टीबी को पूरी तरह से एलिमिनेट कर दें। हमारा मेन मकसद है टीबी को टीबी से फ्री करने का एक इनिशिएटिव स्टार्ट करना, जिसमें हम डेथ को कम करेंगे, डिजीज़ को कम करेंगे और कहीं ना कहीं ये जो इन्फेक्शन है इसको कम करेंगे। हेल्थ मिनिस्ट्री के अकॉर्डिंग बताया गया, ये मैं आपको बता रहा हूं कि जो इंडिया है वो लगातार टीबी को कंट्रोल करने के जो इनिशिएटिव्स हैं वो पिछले पचास साल से चला रहा है। अभी भी ये बीमारी एज इट इज़ बनी हुई है, अभी भी एक इंपॉर्टेंट हेल्थ क्राइसिस के तौर पर इसको देखा जाता है, तो इस पर फोकस करना अलग तौर से ज़रूरी है।
इसके लिए बेटर तरीके से प्रिपेयर होना भी ज़रूरी है। हमारे देश में बड़ा लॉस हो रहा है, लाखों लोगों की जान जा रही है, हज़ारों लोगों की जान जा रही है डेली बेसिस पे ट्यूबरक्लोसिस की वजह से। तो इसको रोकना होगा। इसके लिए हमें नई टेक्नोलॉजीज़ की ज़रूरत है, जो टेक्नोलॉजी तुरंत या जल्दी तरीके से इस टीबी को डिटेक्ट कर सकेंगी। पता है प्रॉब्लम एक ये भी है कि काफ़ी सारे इंसान में टीबी डिटेक्ट ही नहीं हो पाता, पता ही नहीं चलता हाँ इस इंसान को टीबी है, इसकी बीमारी है, ठीक है, और वो इस तरीके से आगे जीता रहता है, लेकिन प्रॉब्लम्स जब गंभीर हो जाती हैं उसके बाद पता चलता है, फिर ट्रीटमेंट दिया जाता है। तो इससे अच्छा अगर अर्ली डिटेक्शन हो जाया जाए, स्टार्टिंग में ही पता चल जाएगा, स्टार्टिंग में ही ट्रीटमेंट दे दिया जाएगा, तो वो इंसान ठीक तो हो पाएगा। तो इसके लिए यहाँ पर ट्रीटमेंट या इसके डायग्नोस करने की जो टेक्नोलॉजी है उसमें इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। इम्प्रूवमेंट हमने किया, आज हमारे पास में एडवांस टेक्नोलॉजीज़ अवेलेबल हैं, लेकिन जो टेक्नोलॉजीज़ अवेलेबल हैं अभी हो चुकी हैं वो सभी जगह पे नहीं आई हैं, तो उसको सभी जगह पर लाना भी हमारा मेन काम होना चाहिए। हमें ज़रूरत है कि इस टीबी के बीमारी से होने वाली मृत्यु को ड्रास्टिक तरीके से रिड्यूस कर दें, ख़त्म कर दें। तो ये है दोस्तों हमारा कंप्लीट आर्टिकल। लेकिन क्या इस न्यूज़ आर्टिकल का यूज़ एग्जामिनेशन में होगा? एग्जामिनेशन में यह न्यूज़ आर्टिकल हेल्प करेगा? नहीं। एग्जाम के पर्सपेक्टिव से कुछ चीज़ अगर रेलिवेंट है तो वो है ट्यूबरक्लोसिस। ट्यूबरक्लोसिस के बारे में कुछ बेसिक फैक्ट्स पता होने चाहिए जो प्रीलिम्स में आपसे पूछे जा सकते हैं। इवन यहाँ पर इतना डेटा है कि टीबी के बारे में आपसे प्रीलिम्स, मेंस, इवन इंटरव्यू में भी अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो आप आराम से उसको हैंडल कर पाओगे। चलिए समझते हैं। सबसे पहली चीज़, ये जो बीमारी है ये होती किस वजह से? ये होती है एक बैक्टीरिया की वजह से जिसका नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस बिलोंग करता है माइको माइकोबैक्टीरिया के ही फैमिली से, ठीक है। अब ये दोस्तों, ये माइकोबैक्टीरिया जो है इससे और भी कई सारी बीमारियां होती हैं, जैसे टीबी के साथ साथ लेप्रोजी जैसी बीमारी भी इंसान में हो जाती है। अब इंसानों में टीबी दो तरीके से अफेक्ट करता है, एक होता है यहाँ पर पल्मोनरी टीबी और एक होता है extra pulmonary TB. Very very important, दोनों के बीच में एक डिफरेंस है, प्लीज इसको ध्यान रखिएगा। जो पल्मोनरी टीबी होता है ये कॉमन है, सबसे ज्यादा लोगों में यही होता है। पल्मोनरी टीबी क्या करता है, एक इंसान के लंग्स को, उनके फेफड़ों को बुरी तरह से अफेक्ट करता है। लेकिन जो एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी होता है ये फेफड़ों के अलावा दूसरे सारे ऑर्गन्स को अफेक्ट कर सकता है, समझ गए? तो वो एक्स्ट्रा वर्ड यूज कर दिया गया, ये दोनों के बीच का एक फर्क है। ये बीमारी कोई नई बीमारी नहीं है, बहुत पुरानी डिजीज है। इसका एग्जिस्टेंस इजिप्ट में लगभग 3000 बीसी के समय पर देखा गया था। अच्छी बात है कि ये ट्रीटेबल है, क्यूरेबल डिजीज, इसको ठीक किया जा सकता है, ये एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। फिर बात आती है ट्रांसमिशन की। ये बीमारी क्या ट्रांसमिट हो सकती है? हाँ बिल्कुल हो सकती है। पहली चीज़ यहाँ पे बताई गई, जैसे मान लो दो व्यक्ति हैं, एक है नॉर्मल पर्सन जिसको कोई बीमारी नहीं है और एक इधर यहाँ पे वो व्यक्ति है जिसको टीबी की बीमारी है।
अब वो व्यक्ति नॉर्मल व्यक्ति के सामने अगर खांस देता है, छींक देता है, थूक देता है, तो उसके जो जर्म्स हैं वो जर्म्स एयर के अंदर में फैलने शुरू हो जाएंगे। और वो इंसान अगर नॉर्मल पीपल जो है वो अगर उन जर्म्स के कांटेक्ट में आएगा तो डेफिनेटली वो टीबी से अफेक्ट हो जाएगा वो भी। तो ये पूरा का पूरा इसका ट्रांसमिशन का प्रोसेस है। अब बात आती है सिम्टम्स की कि इस बीमारी के लक्षण क्या है। अगर ये बीमारी किसी को हो जाती है तो सबसे पहले यहाँ पर लक्षण में नज़र आता है कि कई बार ब्लड आने लगता है, चेस्ट पेन होता है, शरीर कमज़ोर हो जाता है, वेट लॉस होता है, बुखार होने लगता है, रात में काफ़ी ज़्यादा पसीने भी आते हैं। अब बात है ग्लोबल एफर्ट्स की और इंडिया के एफर्ट्स की कि आखिरकार दुनिया क्या कर रही है फिर, या इंडिया में अगर केसेस ज़्यादा हैं तो भारत क्या कर रहा है, क्या-क्या हमने कदम उठाए हैं इस प्रकार की बीमारी को टैकल करने के लिए। तो दोस्तों जब हम ग्लोबल एफर्ट्स की बात करते हैं तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ऑलरेडी एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है, find treat all and TB. तो ये यहाँ पर इनिशिएटिव है जहाँ पे टीबी को ख़त्म करने की बात करते हैं। एक बात और ध्यान रखिएगा, टीबी की कंडीशन दुनिया भर में क्या है उसको लेकर हर साल एक रिपोर्ट आती है जिसका नाम है ग्लोबल ट्यूबरक्लोसिस रिपोर्ट। क्वेश्चन आपसे बन सकता है ये रिपोर्ट कौन रिलीज करता है, तो ये रिपोर्ट लाया जाता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की साइट से। भारत क्या कर रहा है, तो भारत ने अलग-अलग जो एक्शंस हैं या प्रोजेक्ट्स हैं वो स्टार्ट करे, जैसे national strategic plan for tuberculosis elimination ये हमने चलाया, निक्षय इकोसिस्टम चलाया, निक्षय पोषण योजना चलाया। आज के समय पर दो वैक्सीन्स भी अवेलेबल हैं, ठीक है। वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे भी दोस्तों यहाँ पे हर साल हम 24 मार्च को सेलिब्रेट करते हैं ताकि ट्यूबरक्लोसिस के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी लोगों तक फैलाई जा सके। अब इंडिया में ट्यूबरक्लोसिस के सबसे ज़्यादा केसेस आपको देखने को मिल जाएंगे। रीज़न यहाँ पर यह है कि ज़्यादा सपोर्टेबल स्कीम्स इंडिया में अवेलेबल नहीं है। पहली दिक्कत जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि शुरुआती तौर पर उसको डायग्नोस कर पा रहा, शुरुआती तौर पर उसका पता लगा पाना कि हाँ इस व्यक्ति को टीबी है, वो फैसिलिटीज़ हमारे पास में कम अवेलेबल है। दूसरा, कुछ योजनाएं हैं जो कि टीबी से लड़ने के लिए काम करती हैं, फाइनेंशियल सपोर्ट देती हैं, लेकिन वो फाइनेंशियल सपोर्ट केवल पाँच सौ रुपये का है, जिससे यहाँ पर टीबी अफेक्टेड पेशेंट्स के लिए कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो ऐसे भी दोस्तों यहाँ पर कुछ रीजंस है जिसकी वजह से ये जो टीबी का प्रेवलेंस है वो इंडिया में बहुत ज़्यादा है। I hope आपको इसके बारे में अच्छी तरीके से सारा का सारा जो सिनेरियो है वो यहाँ पर क्लियर हो चुका है। चलिए आगे आते हैं एक और इम्पॉर्टेंट आर्टिकल पर। आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर थ्री पर यह आर्टिकल प्रेजेंट है। तो दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है केरला के जो बीचेस हैं, समुद्र के किनारे जो बीचेस आपको देखने को मिलेंगे, यहाँ पर आने वाले समय पर इजराइल से बहुत सारे टूरिस्ट्स आने वाले हैं। तो इंडिया ने यहाँ पर अपने बीचेस का एक बड़ा दरवाज़ा खोला है इजरायली टूरिस्ट के सामने। आखिरकार हुआ क्या, पूरा मैटर क्या है, मैं आपको थोड़ा बताता हूँ। यहाँ पर आप देख पाओगे दोस्तों, ये है इजराइल। अब रिसेंटली इजराइल और पैलेस्टीन के बीच में जो यह वॉर है, स्पेशली गाजा पट्टी में हमास के और इजराइल के बीच में जो यह वॉर हुआ, इस वॉर की वजह से इजराइल ने बहुत बॉम्बार्डिंग की है गाजा पट्टी में, गाजा पट्टी को पूरा फ्लैट कर दिया है।
कई हज़ारों लोगों की जान गई है, इसराइल में भी लोगों की जान गई है। तो इस पूरे वॉर के दौरान दोस्तों आपको पता है इसराइल के खिलाफ ज़्यादातर जगह पे प्रोटेस्ट हुए, मिडिल ईस्ट अरब कंट्रीज़ बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हुए कि इसराइल गलत कर रहा है यहाँ पे पैलेस्टीनियंस के साथ, गाज़ा पट्टी में रह रहे लोगों के साथ। तो उस बेसिस पे दोस्तों यहाँ पर एक देश है मालदीव्स। कहोगे मालदीव्स सुना सुना लग रहा है, सुना सुना क्या लग रहा है पता होगा। यहाँ पे आप देख पाओगे यह है नीचे इंडियन ओशन, जस्ट नीचे जाओगे तो यहाँ पर आपको मालदीव्स नजर आएगा, मतलब नीचे की साइड में थोड़ा सा इधर ही है मालदीव्स। अब मालदीव्स पिछले साल काफ़ी न्यूज़ में रहा, पता है भाई आपको, क्योंकि उन्होंने भारत के साथ अपने संबंध खराब किए, रिलेशंस मालदीव के साथ में हमारे दोस्तों काफ़ी ख़राब हुए नए प्रेसिडेंट मोहम्मद मुइज़ू की वजह से। अब होता क्या है कि इसराइल से कई सारे लोग, और केवल इसराइल से ही नहीं दुनिया भर से, ऊपर रशिया यूक्रेन से भी कई सारे लोग यहाँ पर मालदीव जाते हैं, और भारत से भी कई लोग मालदीव जाते हैं अपने वेकेशंस को सेलिब्रेट करने के लिए, क्योंकि मालदीव दोस्तों यहाँ पर आप कह सकते हो एक सस्ता प्लेस देखने को मिलता है जहाँ पर लोग घूम सकते हैं, एक अच्छा व्यू यहाँ पे मिलता है, तो बहुत सारे टूरिस्ट जाते हैं वहाँ पे। तो मालदीव्स की जो इकॉनमी है वो सोलली यहाँ पे टूरिज्म पे डिपेंडेंट है। लगातार जो लोग जा रहे हैं, पैसा खर्च कर रहे हैं, उसी की वजह से उनकी इकॉनमी में ये बूस्ट देखने को मिलता है या इकॉनमी में कुछ मनी इंक्लूड हो पाता है। अब हाल ही में एक नया अपडेट आया। अपडेट यह है कि मालदीव्स ने इसराइल के जो पासपोर्ट्स हैं, इसराइल के जो लोग हैं, उनकी एंट्री को बैन कर दिया। Maldives banning the entry of people holding Israeli passport. तो इसराइल के जितने भी लोग होंगे जिनके पास में इसराइल का पासपोर्ट होगा वो मालदीव्स नहीं जा सकते, क्योंकि मालदीव ने बैन कर दिया। बोला हम इसराइली को नहीं आने देंगे, ना ही इसराइल टूरिस्ट को आने देंगे। अब सिंपल सी बात है, इसराइल टूरिस्ट भी नहीं आ पाएंगे, पासपोर्ट के बेसिस पे तो आएंगे, वो आ, आ ही नहीं सकेंगे। अब जब ये कंडीशन हो गई तो दोस्तों इसराइली टूरिस्ट के लिए ट्विटर पर इनके सपोर्ट में बहुत सारे यहाँ पर हैशटैग चले, और उस दौरान दोस्तों यहाँ पे इंडिया में कह सकते हो जो इसराइल प्रेजेंट है, इसराइल की एम्बेसी है या इसराइल के बहुत सारे लोग हैं, इसराइल के खुद बहुत सारे जो लोग हैं, उन्होंने ये बोला है कि इसराइल आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मालदीव्स आपको अलाउ नहीं कर रहा है तो मत जाइए, क्या दिक्कत है। मालदीव्स का एक सबसे अच्छा ऑल्टरनेटिव और मालदीव से भी बहुत खूबसूरत इंडिया में जगह प्रेजेंट है, लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप को यहाँ पर एक्सप्लोर कीजिए, गोवा है, अंडमान निकोबार आइलैंड्स हैं एंड केरला भी है। इस वजह से यहाँ पर केरला न्यूज़ में है। तो केरला बीचेस पर आज के समय पर बहुत सारे इजरायली टूरिस्ट देखने को मिलेंगे दोस्तों, क्योंकि केरला शुरुआती तौर पर ज्यूज़ के बेसिस पर बहुत इंपॉर्टेंट एरिया माना गया है। यहाँ पर ऑलरेडी काफ़ी सारे ज्यूज़ रह चुके हैं, ठीक है। तो जो यहाँ पर इंडियन ओशन आर्किपेलागो है, इन्होंने यहाँ पर इजराइल जो इसराइल के लोग हैं इनको भले यहाँ पर बैन किया हो इस गाजा पट्टी के वॉर की वजह से, बट ट्विटर पर काफ़ी सपोर्ट मिला इजरायली टूरिस्ट को, और यहाँ पे बोला गया कि भाई आप इंडियन बीचेस को एक्सप्लोर कीजिए, आपका सबसे ज़्यादा वेलकम है इंडियन बीचेस पर। ये जो इसराइल इन इंडिया है, इसराइल के एम्बेसीज हैं, ये आप देख पाओगे ट्वीट भी करते हैं।
ये ट्वीट करते हैं कि जैसे कि मालदीव ने अब इजरायलियों के आने पर बैन लगा दिया है, नीचे दिए गए कुछ खूबसूरत से जो जगह है जिनके बारे में मैंने आपको बताया, यहाँ पर जो इजरायली टूरिस्ट हैं प्लीज़ आपका स्वागत है, आप यहाँ पर आइए है और यहाँ पर इन एरियाज़ को एक्सप्लोर कीजिए और मज़े लीजिए, ये ज़्यादा खूबसूरत एरियाज़ हैं। तो कहोगे कुछ इंपैक्ट पड़ेगा इसका, कोई असर, असर दिखेगा? डेफिनेटली दोस्तों मालदीव्स पे ही इसका असर दिखेगा। मैं कहूँगा मालदीव्स को यहाँ पर इकॉनमी के पर्सपेक्टिव से एक नुकसान होने वाला है, जहाँ पे दुनिया भर की इकॉनमी ऑलरेडी डाउन चल रही है, यहाँ पे मालदीव्स का और नुकसान होगा। इंटरनेशनल जो हमारा कह सकते हो अलग अलग बॉडीज़ हैं, मॉनेटरी फंड है, अलग अलग डिपार्टमेंट्स है, वो ऑलरेडी मालदीव्स को चेतावनी दे चुके हैं भाई आप ज़्यादा उधार मत लेना। उस कंडीशन में मालदीव्स का ये स्टेप है। अब कहोगे ऐसी क्या बात हो गई, क्या बहुत सारे लोग जाते हैं इसराइल से? तो दोस्तों यहाँ पे एक डेटा बताया गया है, बोला जा रहा है कि केवल साल 2022 में, केवल साल 2022 में जो इजरायलीज हैं जो मालदीव्स में गए थे वो थे लगभग 15,748 टूरिस्ट। 15,748 टूरिस्ट इजराइल में गए थे घूमने के लिए, विजिट करे टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से, और उन्होंने यहाँ पर मालदीव्स की इकॉनमी को कंट्रीब्यूट किया। ठीक है, ये बात यहाँ पर क्लियर हो गई। अब दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक नया ऑप्शन उनके लिए खुल चुका है, जो इजरायलीज हैं वो केरला में आ सकते हैं, क्योंकि केरला ऑलरेडी जोइश पॉपुलेशन के लिए एक इंपॉर्टेंट एरिया माना गया है। यहाँ पे बहुत सारे टूरिस्ट हर साल आते हैं। जैसे एग्जाम्पल 2019 में 23,592 जो इजरायली टूरिस्ट हैं वो इंडिया में विजिट किए, स्पेशली केरला के अंदर में। हालांकि कोविड नाइन्टीन के बाद से ये टूरिज्म काफ़ी कम हो गया, आपको पता है। फिर दुनिया भर में जियोपॉलिटिकल सिचुएशंस काफ़ी बदल गई, यहाँ पे वॉर देखने को मिल गई, दूसरी यहाँ पर रशिया यूक्रेन की वॉर देखने को मिल गई, इकोनॉमिक स्लो डाउन हो गया, ऐसे बहुत सारे इश्यूज हुए दोस्तों ग्लोबल लेवल पर, जिसकी वजह से टूरिज्म सेक्टर डेफिनेटली अफेक्ट हुआ है। लेकिन 2019 में अगर हम देखें तो काफ़ी लोग, लगभग तेईस चौबीस हज़ार लोग यहाँ पर ऑलरेडी केरला में आए थे इसराइल से। तो इजरायली टूरिस्ट के लिए ये इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं केरला, गोवा, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार आइलैंड, जो कि ओपन कर दिया गया है, जिस वजह से आज के समय पर यह न्यूज़ में है। I hope पूरा का पूरा मैटर आपको बढ़िया तरीके से क्लियर हो चुका है। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर 13 पर प्रेजेंट है। अगेन इसराइल की ही बात हो रही है, GS paper number two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लिंक कर सकते हैं। तो एचआरडब्ल्यू नाम की जो बॉडी है that is Human Rights Watch, ये बॉडी मानव अधिकार की बात करती है, ह्यूमन राइट्स की बात करती है। तो इन्होंने ये बोला कि इसराइल ने लेबनान नाम के देश में व्हाइट फॉस्फोरस का यूज किया है। ये व्हाइट फॉस्फोरस क्या है दोस्तों? व्हाइट फॉस्फोरस के बॉम्ब्स आते हैं। ये व्हाइट फॉस्फोरस इतना खतरनाक है कि एक इंसान की हड्डी तक को गला सकता है। तो यहाँ पर एचआरडब्ल्यू का कहना है इसराइल ने व्हाइट फॉस्फोरस का यूज लेबनान में किया। अब जरा मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ, क्योंकि हाल ही में आपको पता होगा लेबनान में कुछ कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुए हैं। अभी इसराइल लेबनान के बॉर्डर पर भी बड़ा बवाल करने वाला है, ऐसा कुछ यहाँ पे बताया जा रहा है आर्टिकल्स के माध्यम से। तो ये इसराइल है, जस्ट ऊपर आपको ये लेबनान देखने को मिलेगा, ये लेबनान हो गया, ये लिखा हुआ है।
ठीक है, यहाँ पर मेडिटेरेनियन सी है, तो इसराइल और लेबनान एक बॉर्डर को शेयर करते हैं ऊपर दोस्तों, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो हुआ क्या, जो ह्यूमन राइट्स वॉच है इन्होंने अपनी रिपोर्ट में कल के दिन यहाँ पर एक रिपोर्ट इन्होंने पब्लिश की है, उसमें यह बताया कि जो इसराइल है उन्होंने वाइट फॉस्फोरस का यूज़ किया है लेबनान के अंदर, स्पेशली रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स पे, जो कि ये नहीं कर सकते थे, जहाँ पे लोग आम नागरिक रह रहे थे, उन बिल्डिंग्स पे, विलेजेस में, लेबनान के सदर्न हिस्से पे यहाँ पर इन्होंने ऐसे एरियाज जहाँ पे लोग रह रहे थे, सिविलियंस प्लेसेस थे, वहाँ पे फॉस्फोरस अटैक किया है, जो कि गलत है, क्योंकि सिविलियंस वाले एरिया पे आप फॉस्फोरस अटैक नहीं कर सकते। इंटरनेशनली जो लॉज बोलते हैं वो ये कहते हैं कि आप सिविलियन एरिया पे नहीं, खाली एरिया में यहाँ पर आप वाइट फॉस्फोरस का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट सिविलियन सिविल एरियाज में यहाँ पर इसके ऊपर में रोक लगाई गई है। तो एचआरवी का कहना है, एचआरडब्ल्यू का कहना है कि भले ही यहाँ पर उन्होंने अटैक किया हो, खैर कोई ऐसा एविडेंस नहीं नजर आया है जहाँ पर खूब इंजरीज हुई हो या बर्न इंजरीज हुई हो, है ना। हालांकि थोड़े बहुत केसेस हैं जहाँ पे लोगों को रेस्पिरेटरी सिस्टम के डैमेज के इशूज़ हुए हैं, जो लोग थे आसपास उनका रेस्पिरेटरी सिस्टम खराब हुआ है, ये हमको पता चला है। उसके अलावा ये बोलते हैं जो ये वाइट हॉट केमिकल है, ये वाइट फॉस्फोरस जो है, ये ऐसे जाना जाता है कि इंसान के मांस के साथ साथ हड्डी तक गला देता है, इतना मतलब खतरनाक तरीके से ये जलता है। अभी बताऊंगा इसके बारे में कुछ डिटेल्स। भले यहाँ पर ये सब कुछ हुआ तो इजरायली की मिलिट्री, इसराइल की जो मिलिट्री है वो ये बोलती है कि देखिए हमने इंटरनेशनल जो लॉज हैं उन सबको प्रॉपर तरीके से फॉलो किया है। इंटरनेशनल लॉ ये बोलते हैं कि आप इन वाइट फॉस्फोरस का धुआं के रूप में, स्मोक के रूप में यूज़ कर सकते हैं और खाली एरियाज में गिरा सकते हैं। तो हमने उस चीज़ को फॉलो करते हुए जो नॉन पॉपुलेटेड एरियाज थे हमने वहाँ पर इसको भेजा, वहाँ पर गिराया है, ये इसराइल का कहना है। जबकि इसको काउंटर करते हुए यहाँ पर कुछ रिपोर्ट्स ये बताती हैं, लेबनान ये बोलता है नहीं ऐसा नहीं है, जहाँ पे उन्होंने अटैक किया है वहाँ पे लोग रह रहे थे। जो लेबनीज हेल्थ मिनिस्ट्री है उनका कहना यह है कि 173, 173 जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं उनको एक सख्त मेडिकल केयर की ज़रूरत पड़ी इस एक्सपोजर के बाद में। तो ये कैसे हुआ कि उन्होंने सादी जगह पे गिराया? तो इसराइल बोलता है कि नहीं भाई, हमने लॉज को फॉलो किया है, लॉज बोलते हैं, हमको परमिशन देते हैं कि हम सादी खाली जगह पे गिरा सकते हैं, वही हमने किया। तो अभी यह मैटर दोस्तों गंभीर हो रहा है, देखते हैं आगे क्या होता है। इसको लेकर एक पर्टिकुलर इशू आने वाले समय पर काफ़ी ज़्यादा उठेगा। तो चलिए, अब ये जो न्यूज़ आर्टिकल है केवल न्यूज़ आर्टिकल इनफ नहीं रहेगा, इसमें आपको वाइट फॉस्फोरस बॉम्ब के बारे में पता होना चाहिए। इस प्रकार से दोस्तों ये आपको वाइट फॉस्फोरस वाला बॉम्ब देखने को मिलता है। ये वाइट फॉस्फोरस एक इंसान के लिए कितना खतरनाक हो सकता है वो आपको अभी पता चल जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन, सर ये वाइट फॉस्फोरस बॉम्ब्स होते क्या हैं? ये जो बॉम्ब है दोस्तों इनको इंसिडरी वेपन्स भी बोला जाता है। ये काफ़ी डिस्ट्रक्टिव एक्सप्लोसिव्स हैं, जहां पे गिर जाए वहां पे आग लगा दें, एकदम तबाही। और वो जो आग है दोस्तों वो कोई छोटी मोटी आग नहीं होती है, खतरनाक आग।
क्योंकि यहाँ पे फास्फोरस को जब आप जलाते हो तो इसमें से जो आग निकलती है वो लगभग 1500 डिग्री फ़ारेनहाइट के बेसिस पर टेम्परेचर को जनरेट करती है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं 1500 डिग्री फ़ारेनहाइट के टेम्परेचर पर ये बर्न करती है, जलती है। तो इसकी चपेट में कोई भी आ जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है हड्डी क्या कुछ भी गला देगा ये। तो ये जो वाइट फास्फोरस बॉम्ब्स है दोस्तों, ये आग को फैलाने में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और यहाँ से अगर आग लगी तो बड़े एरिया में फैल सकती है। इन फास्फोरस का यूज़ किया जाता है इसकी फायर्स को जनरेट करने में। और दूसरी बात दोस्तों, फास्फोरस में एक खास बात और है, ऐसा नहीं होता कि भाई आग चीज़ जल रही है ठीक है थोड़ी देर बाद बुझ जाएगी, ऐसा नहीं है इसमें। फास्फोरस तब तक जलता रहता है जब ये पूरी तरह से पूरी तरह से कंज्यूम नहीं हो जाता, पूरी तरह से ख़त्म नहीं हो जाता। फास्फोरस को ऑक्सीजन मिलता रहेगा, जलता रहेगा, बस खाली ऑक्सीजन का प्रेजेंस होना ज़रूरी है। तो जब तक कंज्यूम नहीं हो जाता, ये पूरी तरह से ख़त्म नहीं हो जाता, तब तक ये जलेगा दोस्तों। और बॉडी के अंदर पहुंच गया, ऑक्सीजन के साथ में कांटेक्ट होता रहा तो पूरा का पूरा जो बॉडी है अंदर से वो बर्बाद हो जाता है। यही है यहाँ पर दोस्तों फास्फोरस का पूरा का पूरा सिनेरियो। अब जो इंजरीज होती हैं वाइट फास्फोरस बॉम्ब्स की वजह से, वो कभी नॉर्मल भी हो सकती हैं और कभी बहुत खतरनाक भी हो सकती हैं कि मेडिकल ट्रीटमेंट भी कोई काम ना है। जो आपके नॉर्मल बॉम्ब होता है ना, जो तबाही मचा सकता है, विस्फोट कर सकता है, उससे भी खतरनाक ये वाइट फास्फोरस बॉम्ब है जो तबाही तो नहीं मचाएगा लेकिन इंसान को बुरी तरह से ख़त्म कर सकता है। तो जो मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं इनको एक स्पेशल ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है अगर इस प्रकार की इंजरीज को ठीक करना है तो। यहाँ पे ये भी दिक्कत है। नॉर्मल बम की जो नॉर्मल बम की वजह से इंजरीज हुई है, कोई हिस्सा कट गया है या कुछ भी हो गया है, उसको ट्रीट किया जा सकता है। इसका ट्रीटमेंट के लिए भी यहाँ पर आपको एक कह सकते हो ट्रेंड मेडिकल प्रोफेशनल्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये भी एक खतरनाक चीज़ है वाइट फास्फोरस बॉम्ब्स के बारे में, ठीक है। तो ये फास्फोरस बॉम्ब था। वाइट फास्फोरस बॉम्ब्स क्या होते हैं ये आपको पता चल गया। वाइट फास्फोरस बॉम्ब दोस्तों वैक्स की तरह होता है, जो सफ़ेद वैक्स होती है ना उसकी तरह यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। अक्सर थोड़े येलो कलर के या कलरलेस भी हो सकते हैं। इसमें से जो बदबू आती है, उसका जो ओडर है, स्पेशली जो स्मेल है इसकी, वो गार्लिक की तरह देखने को मिलती है। गार्लिक लहसुन की तरह यहाँ पर इसकी स्मेल नजर आती है, थोड़ी बहुत इससे मिलती जुलती है। और जैसे मैंने बोला इसको ऑक्सीजन मिलता रहेगा, ये जलता रहेगा, जलता रहेगा, जलता रहेगा। ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है, तेज़ी से जल सकता है और ख़तरनाक तरीके से जल सकता है, खतरनाक तरीके से स्प्रेड हो सकता है, फैल सकता है। समझ गए? एक इंसान के आसपास भी हो तो उसके अंदर एक डीप बर्न्स को क्रिएट कर सकता है, उसकी हड्डियां गला सकता है। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि जो ये फास्फोरस का यूज़ है जंग के अंदर, वॉर के अंदर, क्या इसका यूज़ करना सही है जब इतना खतरनाक है, हमें इस तरीके से डिटेल्स पता चल रही हैं तो? तो अब ये बात डिसाइड करते हैं हमारे लॉज, इंटरनेशनल रूल्स, रेगुलेशंस। तो वो क्या बोलते हैं, किस तरीके से फास्फोरस पर एक कंट्रोल कसा गया है। दोस्तों मैं आपको इंटरनेशनल लॉ के बेसिस पर बताता हूँ। फास्फोरस जैसे मैंने बोला आग लगाने की प्रॉपर्टीज के बेसिस पर जाना जाता है, तो इसके ऊपर एक टाइट रेगुलेशन है, कंप्लीट तरीके से बैन नहीं किया गया है इसको, ध्यान रखिएगा। बस खाली इसके यूज पर एक कमर कस दी गई है।
ये कंप्लीट तरीके से बैन नहीं किया गया इंटरनेशनल लॉ में, क्वेश्चन बन सकता है, इसको नोट डाउन कर लेना, इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ठीक है। जैसे बहुत सारे केमिकल वेपन होते हैं ना, केमिकल वेपन आप समझ रहे होंगे जिसमें केमिकल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं लोगों को मारने के लिए, तो केमिकल वेपन्स को तो बैन किया जाता है, लेकिन यहां पे जो ये फॉस्फोरस वाले बॉम्ब्स हैं इन पे कंप्लीट बैन नहीं है। इसका आप यूज कर सकते हो लेकिन थोड़े एक्सेप्शनल बेसिस पर, समझ गए। तो ये जो फॉस्फोरस है इसमें आग लगाने की जो कैपेबिलिटी है इसको आप यूज कर सकते हो, लेकिन आप सिविलियन एरिया में यूज नहीं कर सकते, ये इंटरनेशनल लॉ बोलता है। इसका जो यूटिलाइजेशन होगा, इसका जो यूज होगा वो स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है into the civilian areas, international law ये बोलता है, समझ गए। तो इसके बारे में थोड़ा बेसिक चीज़ ज़रूर से ध्यान रखिएगा। चलिए, अब इसलिए तो इजराइल बोल रहा है कि हमने ऐसे एरिया में, सिविलियन एरियाज में नहीं अटैक किया है, हमने जो खाली एरियाज थे वहाँ पर केवल स्मोक के पर्पस के बेसिस पर, यानी जो धुआं है उसको छोड़ने के पर्पस के लिए हमने इस्तेमाल किया था, समझ गए। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल हमारे न्यूज़पेपर में पेज नंबर टेन पर प्रेजेंट है, जिसको जीएस पेपर नंबर थ्री इकोनॉमी के साथ में लिंक कर सकते हैं। Again a very very important topic, ठीक है, ध्यान रखना। यहाँ से UPSC दो क्वेश्चन पूछ चुका है, क्वेश्चन कैसे पूछे गए हैं वो भी आपको मैं बताऊंगा। यह आर्टिकल आपको बराबर में नजर आएगा। जो हमारे इंडिया रिफाइनर्स हैं, अब रिफाइनरी इंडिया में बहुत बड़ी इंडस्ट्री आपको पता होगा। रिफाइनरी क्या करती है, बाहर विदेशों से कच्चा तेल हम लेते हैं, उस कच्चे तेल को रिफाइन करके पेट्रोल, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स बनाते हैं, ध्यान होगा, है ना। तो उस कच्चे तेल को रिफाइन करना पड़ता है। केवल हम बाहर से कच्चा तेल खरीदते हैं, डायरेक्ट पेट्रोल नहीं खरीदते हैं, उस कच्चे तेल से पेट्रोल बनाते हैं। तो जो इंडियन रिफाइनर्स है दोस्तों, वो लगातार रशिया और इराक से बहुत सारा कच्चा तेल खरीद रहे हैं। मैं आपको बता दूं, रशिया वाली कहानी आपको पता होगी, कई बार मैंने पढ़ा रखी है। जो रशिया यूक्रेन का डिस्प्यूट हुआ इस पूरे वॉर में, रशिया के ऊपर वेस्टर्न कंट्रीज के लगातार सैंक्शंस लगे, रशिया की इकोनॉमी को गिराने की पूरी तरह से कोशिश की। रशिया ने बोला आप कर ही नहीं सकते। रशिया ने ये बोला हमारे पास में बहुत सारा कच्चा तेल प्रेजेंट है और भारत एक ऐसा देश है जो बहुत बड़ा कंज्यूमर है कच्चे तेल का, हमारी आबादी बहुत ज़्यादा है। रशिया ने बोला हम तेल बेच रहे हैं डिस्काउंट में, डिस्काउंट में लीजिए। इंडिया ने भर के तेल खरीदा दोस्तों, इतना ज़्यादा डिस्काउंट में खरीदा कि रशिया के साथ में आज हम एक टॉप ट्रेड पार्टनर कहलाते हैं। जो कभी हम बीसवें पच्चीसवें नंबर पे थे रशिया के साथ में ट्रेडिंग पार्टनर में, आज वो दोस्तों टॉप नंबर पे आ चुका है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि इतनी बड़ी ट्रेडिंग स्पेशली क्रूड ऑयल को लेकर रशिया के साथ में भारत ने की है, और वो कहानी धीरे धीरे चल रही है। हाँ, बीच में हमने रशिया से इस कच्चे तेल को खरीदना थोड़ा सा कम कर दिया था, बट यहाँ पे बोला जा रहा है कि अभी भी कंटिन्यू है ये। मई के महीने में अभी भी हमने रशिया और इराक से भर भर के कच्चा तेल परचेज किया है। ये मोमेंटम जारी है। रशिया और इराक हमें एक अच्छा तेल प्रोवाइड करवा रहे हैं। सऊदी अरेबिया से भी हम तेल परचेज करते थे, बट हमने सऊदी अरेबिया से अगर हम देखें तो कम खरीदा और सऊदी अरेबिया को हटाकर हमने दोस्तों रशिया से ज़्यादा कच्चे तेल खरीदा। जो हमारे एनालिस्ट हैं और ट्रेड के सोर्सेस हैं वो ये बताते हैं कि रशिया बेसिकली ज़्यादा चीज़ों का फेवर कर रहा है। रशिया से तेल परचेज करना हमारे फेवर में भी है, ठीक है, हमें सपोर्ट मिल रहा है क्योंकि सऊदी अरेबिया से जो तेल खरीद रहे हैं पर बैरल फाइव डॉलर का फर्क आ रहा है, पर बैरल हमें फाइव डॉलर एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है, जबकि रशिया को कम दे रहे हैं, हम डिस्काउंट में दे रहे हैं, रशिया थोड़े कम पैसे में बेच रहा है। तो डेफिनेटली हमें बहुत सारा फायदा हो रहा है, हम बहुत सारा पैसा बचा पा रहे हैं और अच्छे क्वालिटी का तेल भी इस्तेमाल कर पा रहे हैं। क्योंकि अरब कंट्रीज़ ने मिलकर डिसाइड किया था कि हम कच्चे तेल के प्राइस लगातार बढ़ाते रहेंगे, बढ़ाते रहेंगे, बढ़ाते रहेंगे, प्रोडक्शन कट कर करके, क्योंकि जो हमें लॉस हुआ कोविड में हम चाहते हैं उसको पूरी तरह से भरपूर मात्रा में कवर कर लें, समझ गए। तो इस पूरे कंडीशन में ये जो टाइट तरीके से ऑयल मार्केट चल रहा था, इस पूरे कंडीशन में भारत ने रशिया को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया। इंडिया ने ज़्यादा मात्रा में हायर वॉल्यूम्स में Russia, Iraq, UAE and US, ये चार कंट्रीज से सबसे ज़्यादा तेल परचेज किया। कहोगे यूएस, अमेरिका भी तेल प्रोड्यूस करता है? हाँ भाई, इनके पास में भी कच्चा तेल है, अभी आपको इसके बारे में आपको बताऊंगा। तो हायर वॉल्यूम्स में इन सब कंट्रीज से ज़्यादा परचेज किया गया, सऊदी अरेबिया से कम परचेज किया क्योंकि सऊदी अरेबिया ज़्यादा कॉस्टली बेच रहा है। ये कुछ चीज़ें रिसेंटली आर्टिकल्स में पब्लिश होती हैं। चलिए अब मैं आपको विस्तार से बताता हूँ इस कच्चे तेल के बारे में एक स्पेशल डेटा। दोस्तों जैसे मैंने बोला कि यूएस में भी होता है, हाँ देखिए एक बात ध्यान रखिएगा, जो ये कच्चा तेल है ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है ब्रेंट क्रूड ऑयल और एक होता है WTI, that is West Texas Intermediate. ठीक है, ये दो वर्ड्स को ध्यान रखिएगा। अब क्वेश्चन यह है कि ये होते कहाँ पे है। जो ब्रेंट क्रूड ऑयल जो है ये दोस्तों ओरिजिनेट होता है आपके ऑयल फील्ड्स में, स्पेशली जो नॉर्थ सी में प्रेजेंट है। जो हमारे ऊपर आइलैंड्स हैं, नॉर्वे है, शेटलैंड आइलैंड्स है, इनके बीच में जो नॉर्थ सी प्रेजेंट है वहां से जो कच्चा तेल निकाल रहे हैं वो है आपका ब्रेंट क्रूड ऑयल। ठीक है, और जो डब्ल्यू टी आई है वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट, ये अमेरिका से आ रहा है। ठीक है, अमेरिका से specially Texas, Louisiana, North Dakota, इन एरिया से निकल कर आता है। ये तो समुद्र में से सीधा निकाल रहे हैं, ठीक है, तो हमारा जो नॉर्थ सी है वहाँ से निकाला जा रहा है। अब दोस्तों जो ब्रेंट क्रूड ऑयल है और डब्ल्यू टी आई, इनके बीच में थोड़ा फ़र्क भी है, डिफरेंस भी है। जैसे दोनों ही जो कच्चे तेल हैं ये थोड़े से लाइट हैं, लेकिन जो ब्रेंट वाला है उसमें एपीआई ग्रेविटी थोड़ी ज़्यादा है, और एपीआई ग्रेविटी ज़्यादा होने की वजह से जो डब्ल्यू टी आई वाला है वो भी लाइटर हो जाता है। एपीआई ग्रेविटी क्या ये है? अमेरिकन पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट ग्रेविटी। ये बेसिकली ये दर्शाती है उस कच्चे तेल की डेंसिटी कितनी है, वो कितना गाढ़ा है। तो ब्रेंट वाले में दोस्तों एपीआई ग्रेविटी थोड़ी ज़्यादा होती है, ध्यान रखिएगा। अब बात आती है डब्ल्यू टी आई की, तो ये जो वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट है इसमें जो सल्फर कंटेंट प्रेजेंट है ये थोड़ा लो होता है।
डब्ल्यूटीआई वाले में अमेरिका वाले कच्चे तेल में सल्फर कंटेंट लो होता है, कम होता है, ठीक है, zero point two percent, two four percent के आसपास, जबकि ब्रेंट वाले क्रूड ऑयल में zero point three percent, three seven percent, यानी इसमें सल्फर कंटेंट ज़्यादा होता है। तो ये भी एक डिफरेंस है, इन डिफरेंस को ध्यान रखना ज़रूरी है। अब इनके प्राइसेस कैसे सेट होते हैं? जो बेंच बेंच मार्क आपको देखने को मिलेगा ब्रेंट क्रूड का, ये इंटरनेशनल प्राइसेस जो होते हैं, स्पेशली जो ओपेक कंट्रीज हैं जो सबसे ज़्यादा ऑयल को प्रोड्यूस करती हैं, वही देश आपस में मिलकर डिसाइड करते हैं इनके प्राइसेस को। इंडिया भी ज़्यादातर जो ब्रेंट क्रूड ऑयल है यही परचेज करता है, क्योंकि ये थोड़ा हमें सस्ता पड़ जाता है, डब्ल्यूटीआई थोड़ा सा महंगा भी पड़ता है, ये भी रीज़न है। क्योंकि दिक्कत यह है दोस्तों, जो मैंने आपको बताया ब्रेंट वाला क्रूड ऑयल है नॉर्थ सी से निकाला जाता है, उस समुद्र से सीधा निकाला, जहाज में डाला, भेज दिया, है ना, तो कॉस्टिंग वगैरह कम लगती है। लेकिन जो डब्ल्यूटीआई है वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट, ये यूएसए में टेक्सास, लुइसियाना ऐसे एरिया से निकाला जा रहा है, जो लैंडलॉक एरियाज हैं, चारों तरफ से घिरे हुए हैं, टेरिटरीज ही टेरिटरीज है, कोई समुद्र का हिस्सा नहीं है, तो वहाँ से तेल निकालना, उसको समुद्र किनारे पहुँचाना, फिर वहाँ से एक्सपोर्ट करना थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो जाता है। तो इस तरीके से कॉस्टिंग बढ़ जाती है डब्ल्यूटीआई की as compare to the Brent crude oil. और अभी यही तो हमारे लिए रीज़न बना हुआ है, क्योंकि सऊदी अरेबिया भी आप देख पाओगे महंगा तेल बेच रहा है, तो महंगा तेल बेच रहा है इसलिए हम नहीं खरीद रहे हैं, हम खरीद रहे हैं रशिया से, रशिया को प्रेफर कर रहे हैं। क्योंकि रीज़न यह है क्योंकि अगर हम कच्चा तेल परचेस करेंगे दोस्तों, वो भी ज़्यादा महंगा, तो इससे सीधा भारत पे इम्पैक्ट पड़ेगा, हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ेगा। इसका मतलब यह है कि भाई ऑयल अगर आप महंगा प्रोड्यूस महंगा खरीदोगे तो सिंपल सी बात है इंपोर्ट बिल बढ़ेगा हमारा। वही चीज़ जो रशिया पाँच डॉलर रुपए कम में दे रहा है पर बैरल तेल, तो उसको हम सऊदी अरेबिया से पाँच डॉलर एक्स्ट्रा देकर क्यों परचेस करें, है ना, वही सेम चीज़, तो वही क्वांटिटी में वही सेम चीज़ हमें एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ रहा है, इससे तो हमारा इंपोर्ट बिल बढ़ रहा है ना, और ऊपर से एक्सपोर्ट ऑलरेडी कम है हमारा, तो इस चक्कर में एक्सपोर्ट कम हो गया, इंपोर्ट बढ़ाते जा रहे हो, तो आपका करंट अकाउंट डेफिसिट आ जाएगा दोस्तों, आपको व्यापार में बहुत घाटा हो रहा होगा। तो पहली चीज़ ये इंपैक्ट पड़ता है। दूसरा इन्फ्लेशन, आप कच्चा तेल बाहर से महंगा परचेज करोगे तो देश में भी महंगा बेचोगे, बेचोगे या नहीं बेचोगे, क्योंकि कच्चे तेल को रिफाइन किया जाएगा, रिफाइन करके यहाँ पर पेट्रोल बनेगा, उस पेट्रोल पर सरकारें टैक्स लेती हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट अलग टैक्स चार्ज करती है, स्टेट गवर्नमेंट अलग टैक्स चार्ज करती है, दोनों के अलग अलग टैक्सेस आते हैं, तभी तो प्राइसेस बढ़ेंगे। तो अगर इंटरनेशनल लेवल से ही वो महंगा खरीदेंगे तो यहाँ पे आके प्राइसेस और बढ़ जाएंगे टैक्सेस लगने के बाद। अब सपोज यहाँ पे कोई सरकार अपनी टैक्स को बचाने की कोशिश करे, मतलब अपनी सरकार बचाने की कोशिश करे, क्योंकि पेट्रोल के दाम पर दोस्तों सरकारें पलट जाती हैं, इतिहास बताता है। तो मान लो यहाँ पे मान लो गवर्नमेंट ऐसा कर रही है कि टैक्स वगैरह कट कर दे, बाहर बहुत महंगा तेल खरीदना पड़ रहा है, अब वो टैक्स बढ़ा भी नहीं सकते क्योंकि देश में महंगाई हो जाएगी, लोग गुस्सा हो जाएंगे। तो सरकार ने सोचा चलो हम टैक्स ही नहीं ले रहे यार, टैक्स कट कर देते हैं और क्या। अगर वो टैक्स कट कर देंगे तो सरकार का रेवेन्यू कम हो जाएगा, सरकार के पास पैसा नहीं जाएगा, क्योंकि मेन पैसा यहीं से जा रहा है।
अब मेन पैसा नहीं जाएगा तो गवर्नमेंट की जो स्टेबिलिटी है, एबिलिटी है, वो नहीं हो पाएगी। वो सही तरीके से डेवलपमेंट पर पैसा नहीं खर्च कर पाएंगे क्योंकि उनके पास बजट नहीं आ पा रहा है। तो ये फिस्कल हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं। इकोनॉमिक रिकवरी में काफ़ी टाइम लग जाएगा क्योंकि अगर प्राइसेस बढ़ते रहेंगे तो इससे सीधा वर्ल्ड पर इंपैक्ट पड़ेगा। इंडिया को भी डिसएडवांटेज होगा, हमारा इंपोर्ट बिल बढ़ रहे होंगे, एक्सपोर्ट बिल कम हो रहे होंगे, इन्फ्लेशन फेस कर रहे होंगे, ट्रेड डेफिसिट फेस कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली बात है इकॉनमी स्लो हो जाएगी और इकोनॉमिक रिकवरी में बहुत टाइम लग जाएगा। इस वजह से दोस्तों यहाँ पर जो हाई प्राइसेस होते हैं क्रूड ऑयल के, वो इस तरीके से देश के इकॉनमी को इम्पैक्ट कर सकते हैं। समझ गए? तो ये चीज़ यहाँ पर इस पूरे आर्टिकल में एक्सप्लेन की गई। I hope आपको मज़ेदार तरीके से हर एक चीज़ समझ में आई होगी। अब देखिए, UPSC ने 2011 में एक क्वेश्चन पूछा। क्वेश्चन यह है, बताइए जो दुनिया के ऑयल प्राइसेस हैं उस बेसिस पर जो ब्रेंट क्रूड ऑयल है, ब्रेंट क्रूड ऑयल, इससे संबंधित तीन स्टेटमेंट्स हैं, इनमें से बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, जो ब्रेंट क्रूड ऑयल है ये कच्चे तेल का ही एक क्लासिफिकेशन है, ये तो सही बात है भैया, क्रूड ऑयल ही तो है ये, तो पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा, इसको नॉर्थ सी से निकाला जाता है, ये भी सही है, आपको पढ़ाया है, है ना, जो नॉर्थ सी स्पेशली वहां से निकालते हैं इसको सबसे ज़्यादा, तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। दूसरा, तीसरा बोलता है कि ब्रेंट क्रूड में सल्फर नहीं होता, ऐसा नहीं है, ये गलत है थर्ड वाला। सल्फर होता है और इवन डब्ल्यू टी आई से ज़्यादा सल्फर होता है ब्रेंट वाले में, है ना, अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाया था। तो one and two options are correct हैं, तो option number B one and two only is the correct one. समझ गए? अभी हम बैरल्स की बात कर रहे थे कि भाई यहाँ पर जो सऊदी अरेबिया है वो हमें जो एक बैरल तेल दे रहा है वो पाँच डॉलर महंगा दे रहा है। तो ये बैरल क्या होता है? देखो 2008 में ये क्वेश्चन बैरल से संबंधित पूछा गया कि how much is one barrel of oil approximately equal to, एक बैरल में कितने लीटर्स होते हैं? एक बैरल में दोस्तों 159 लीटर्स होते हैं, ध्यान रखिएगा 159 लीटर्स एक बैरल में। तो ये क्वेश्चन भी यहाँ पे पूछा गया, क्लियर। बाकी व्हाइट फॉस्फोरस वाला आर्टिकल मैं आपको एक्सप्लेन कर ही चुका हूँ। तो ये था आज का हमारा पर्टिकुलर सेशन। I hope आपको मजा आया होगा। सोच रहे होंगे एडिटोरियल क्यों नहीं डिस्कस कर रहे, तो एडिटोरियल काम के नहीं है, काम के होंगे तो डेफिनेटली डिस्कस किए जाएंगे। मैं पढ़ चुका हूँ तो आपको वही इलेक्शन संबंधित वही सारी चीज़ें, वो आपको हर एक चीज़ पता है। कुछ काम का आएगा कि हाँ आप न्यूज़पेपर से उसको कोट कर सकते हो, लिख सकते हो, नोट्स बना सकते हो, हेल्प करेगा मेंस में, प्रीलिम्स में, तब यहाँ पे डिस्कस होगा ना, वरना आपका टाइम वेस्ट क्यों क्यों रहूँ मैं फालतू में, समझ गया? क्योंकि जब पूरा जब चीज़ चल रही है, मैं आपको पढ़ा ही रहा हूँ पॉलिटिक्स में, तो फिर वो वहाँ पे टाइम वेस्ट करना दोस्तों ज़रूरी नहीं है। बाकी आते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन पर। तो स्टार्टिंग में जो आपसे क्वेश्चन दिया गया था कि बताइए इन चारों में से कौन सा एक ऐसा फीचर है जो कि डिनोट करता है, दर्शाता है भारतीय संविधान के फेडरल स्ट्रक्चर को। सबसे पहला प्रश्न आप लोगों से, ये फेडरल स्ट्रक्चर क्या होता है? फेडरल स्ट्रक्चर बड़ा होगा आपने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में संघवाद का ढांचा जो है, संघवाद का ढांचा क्या दिखाता है कि भाई सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट हमारे देश में दोनों अलग अलग है, दोनों के पास में अलग अलग पावर्स है, लेकिन साथ मिलकर काम करते हैं। इसी को बोलते हैं फेडरल स्ट्रक्चर। सिंपल शब्दों में मैंने क्लियर कर दिया आपको।
ठीक है, दो सरकार हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट भी है, स्टेट गवर्नमेंट भी है, दोनों के पास में अपनी अपनी पावर्स है, लेकिन मिलकर काम करते हैं, वही है federal structure. That is why अगर इन चारों को देखें तो इसमें से बी वाला आपका सही उत्तर रहेगा, क्योंकि पहला देखोगे तो बोला जाता है कि फेडरल स्ट्रक्चर मतलब पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी, ऐसा नहीं हो सकता। सिंगल सिटीजनशिप ये भी नहीं है, इमरजेंसी पावर्स ऐसा नहीं हो सकता। तो फेडरल स्ट्रक्चर क्या दर्शाता है? फेडरल स्ट्रक्चर दर्शाता है आपके डिवीजन ऑफ पावर्स को, कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट दोनों की अलग अलग पावर्स को। तो एक लॉजिक लगा के सॉल्व किया जा सकता है, that is why option number B correct one. समझ गए ना दोस्तों, क्लियर हो गया। चलिए आगे आते हैं, उसके बाद करते हैं अपने सेशन को समाप्त। मैं माफ़ी चाहूँगा, पीछे आपका मॉर्निंग का पाँच बजे वाला वीडियो अपलोड नहीं हो पाया था, कल से अपलोड करूँगा, कल मैंने बोला था, है ना। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आपके साथ में प्रेजेंट करूँगा कल के वीडियो में, वो आपको वहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। नाउ मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।